स्वागत है आप सभी का Blogging Raptor यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक web hosting company चूज़ करने से पहले या फिर एक web hosting service चूज़ करने से पहले आपको क्या क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो इस वीडियो में आज हम वही बात करेंगे और लास्ट में हम बात करेंगे मेरे टॉप फाइव पिक्स के बारे में कि कौन सी कंपनीज में यूज़ कर रहा हूँ, वही मैं आपको रिकमेंड करूँगा यूज़ करने के लिए, क्योंकि मैं उसे यूज़ कर रहा हूँ और उसकी सर्विस अच्छी है इसलिए मैं उसे रिकमेंड कर रहा हूँ। तो खैर छोड़िए, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो काफ़ी लोगों का ये सवाल रहता है कि कौन सी Web Hosting Service अच्छी है और काफ़ी मुझसे पूछते भी है कि कौन सी कंपनी में चूज़ करूँ या फिर कौन सा प्लान में चूज़ करूँ। तो ये वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि आपको एक Web Hosting प्लान या सर्विस खरीदने से पहले क्या-क्या बातें ध्यान रखनी चाहिए। तो सबसे पहली बात जो है वो है आपकी वेबसाइट के रिक्वायरमेंट्स। तो वेबसाइट रिक्वायरमेंट में आपके क्या आती है, आपके कितना स्टोरेज रिक्वायरमेंट है, आपके कितना आपके मंथली विजिटर्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हो आपके वेबसाइट पे, और आप कितने फाइल्स उस पर डालोगे उसके हिसाब से आपके स्टोरेज रहेगी, रैम और सीपीयू। तो ये सब कुछ मेन बातें हैं। मतलब आपके वेबसाइट के रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है। अगर आपको ई कॉमर्स वेबसाइट बनानी है तो मेरा एग्जांपल ले लिया, अगर मेरे को अपना कोर्स लॉन्च करना है कोई यूट्यूब पे, यूट्यूब पे जगह मुझे अपने वेबसाइट पे डालना है, तो समझ लीजिए मैं दस वीडियोस कोर्स में डालूंगा और हर वीडियो एक एक जी बी की है, और मैं कोई ऐसा प्लान लूँगा जो सिर्फ दस जी बी का उसमें स्टोरेज मुझे मिल रहा है, तो वो प्लान मेरा कुछ काम का नहीं होगा, क्योंकि सिर्फ दस जी बी मेरा वही स्टोर, मेरा जो वीडियोज़ है वही खा जाएगा। और साथ में जो मेरे इमेजेस होंगे वेबसाइट के अलग C S S file, JavaScript file होंगे, उसके भी अलग स्टोरेज चाहिए होगी, तो वो कंप्लीट नहीं कर पाएगा। तो उसके लिए कम से कम मुझे पच्चीस से तीस जी बी तो स्टोरेज चाहिए, ताकि अगर मैं फ्यूचर में कोई और वीडियो डालने की सोचूँ या फिर मैं अपने वेबसाइट में कुछ भी कस्टमाइजेशन करूँ तो उसमें वो स्टोरेज यूज़ हो। तो सबसे पहले आपको अपने वेबसाइट के रिक्वायरमेंट जानने चाहिए। फिर जो नेक्स्ट पॉइंट है वो होता है प्राइसिंग, फीचर्स और मनी बैक गारंटीज़। तो ये तीन चीज़ें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आपकी जो सबसे पहले प्राइसिंग की बात करें तो कि अभी आपकी करंट प्राइस में आप मतलब अभी जो आप खरीद रहे हो तो आपको किस प्राइस, किस प्राइस में वो मिल रहा है, क्योंकि जो कंपनीज होती है उनके जो आप पहले टाइम उसको खरीदोगे फर्स्ट ईयर के लिए या फिर पहले आप अगर न्यू कस्टमर हो तो आपको seventy eighty ninety percent discount मिल जाता है दो या तीन डॉलर पर मंथ के हिसाब से, तो आपको काफ़ी चीप पड़ता है। लेकिन जब उसको वही आप रिन्यू करने जाते हो तो आपको डबल या ट्रिपल चार्जेस पे करने पड़ते हैं, क्योंकि कंपनी चाहती है कि नए कस्टमर आए इसलिए वो डिस्काउंट लाती है, लेकिन बाद में रिन्यूअल में सब वसूल करती है। तो उस हिसाब को सिर्फ करंट प्राइसिंग नहीं देखना चाहिए, साथ में आपको जो रिन्यू करोगे आप तो उसमें क्या प्राइसिंग है, आप उसको अफोर्ड कर सकते हो, आपके वो बजट के अंदर है या नहीं है, उस हिसाब से आपको वो सर्विस या प्लान चूज़ करना चाहिए। और उसके बाद आता है फीचर्स। तो फीचर में जो हमने पहले स्टेप में डिसाइड किया था कि हमारे वेबसाइट के रिक्वायरमेंट्स क्या है, उसके हिसाब से उस प्लान में हमें फीचर्स मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं वो हमें देखना चाहिए। अगर नहीं मिल रहा है तो फिर कोई आप दूसरा प्लान चूज़ करो या दूसरी कंपनी देखो, मिल रहा है तो आपके लिए वो प्लान बेस्ट रहेगा, आप उसे खरीद सकते हो। फिर तीसरी चीज़ हमें देखनी होती है वो मनी बैक गारंटी या फिर हम एक तरीके से बोलते हैं फ्री ट्रायल्स। तो जो कंपनीज होती है मोस्टली जो जितनी भी कंपनीज होती है सब देती है मनी बैक गारंटी, जिसको हम बोलते हैं थर्टी से लेकर नाइन्टी डेज़ के बीच में देती है। तो वो आपको चेक करना चाहिए कि उसमें मनी बैक गारंटी का है या ऑप्शन नहीं है या नहीं है, क्योंकि अगर आपको सर्विस पसंद नहीं आ रही है तो आप कैंसिलेशन करके आपका पूरा का पूरा पैसा रिफंड कर सकते हो। मोस्टली सारी कंपनीज तीस से नब्बे दिन का देती ही है, तो आपको ये भी चीज़ ध्यान रखना चाहिए ताकि आप उसे एक तरीके से फ्री ट्रायल की तरह यूज़ करो। अगर आपके काम का है तो आप यूज़ करोगे, नहीं तो आप उसे कैंसिल कर दोगे। तीसरी जो सबसे मेन और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है ये है कस्टमर सपोर्ट। और मैं बोलूँगा कि ये तो आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि आप कोई बिगिनर हो तभी ये वीडियो देख रहे हो, इसलिए आप इंटरमीडिएट या बिगिनर हो तो, तो आपको ये चीज़ काफ़ी ध्यान रखनी होगी कि उसका कस्टमर सपोर्ट कैसा है। क्योंकि आप कंप्लीट बिगिनर हो या फिर इंटरमीडिएट हो तो आपको हो सकता है कुछ टेक्निकल चीज़ें नहीं मालूम होगी। बिगिनर को तो सिंपल सी बातें ज़्यादातर मालूम नहीं होगी कि आपको
किसी पर्टिकुलर फ़ाइल को खोले बगैर विंडो के एक ड्राइव से दूसरे ड्राइव में कॉपी कैसे किया जाता है?
फोल्डर में कैसे डालना है या फिर अपने वेबसाइट को कैसे कनेक्ट करना है अपने डोमेन के साथ, अपने मतलब होस्टिंग को डोमेन के साथ कैसे कनेक्ट करना है, सब फोल्डर कैसे क्रिएट करना है, फोल्डर कैसे क्रिएट करना है, उसके अंदर आप अपने सब डोमेन्स कैसे क्रिएट करोगे, वो सब सब टेक्निकल काम है। उसमें आपको हो सकता है नॉलेज ना हो तो जो कस्टमर सपोर्ट सिस्टम है उनका अच्छा होना चाहिए और रिस्पॉन्सिबल मतलब फास्ट भी होना चाहिए और रिलायबल भी होना चाहिए। तो वो चेक करके भी आपको अपने होस्टिंग प्लान डिसाइड करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट जो आता है वो होता है बैकअप एंड सिक्योरिटी। तो बैकअप से मेरा मतलब है ऑटोमेटिक बैकअप्स। तो काफ़ी कंपनीज जो होती है वो डेली बैकअप्स भी देती है, वीकली बैकअप्स भी देती है। तो आप ट्राई करो डेली या वीकली बैकअप्स वाले प्लान ही लेना, क्योंकि कभी कभी हम काम करते करते हमारा इलेक्ट्रिसिटी चल जाता है या फिर हमारी नेट नेट का जो सर्वर कनेक्शन होता है वो लॉस हो जाता है। तो उस वक्त अगर आप अपने वेबसाइट कस्टमाइज़ कर रहे हो और उस बीच में वो कनेक्शन लॉस्ट हो जाए या फिर गलती से आपका ब्राउज़र क्लोज हो जाए तो हो सकता है वो सेव ना हुआ हो, लेकिन जो बैकअप होता है ऑटोमेटिक डेली बैकअप्स वो कंपनी के पास स्टोर हो जाता है। तो आप उनसे कस्टमर सपोर्ट में कनेक्ट करके आप बोल सकते हो कि, कि मुझे इस टाइम का मतलब इस डेट का पर्टिकुलर डेट का बैकअप चाहिए, तो वो आपका बैकअप वापस से रिस्टोर कर देंगे तुरंतली तुरंतली। फिर दूसरी चीज़ आती है वो होता है सिक्योरिटी। तो काफ़ी सारी कंपनीज होती है जो मेलवेयर स्कैन होता है, हमारे जो वायरस होते हैं वो स्कैन भी करती है और रिमूव भी करती है। तो आप अपने होस्टिंग प्लान में वो भी चेक करो कि मेलवेयर स्कैन या फिर वायरस स्कैन और रिमूवल दोनों ऑप्शन हो, और साथ में हैक वेबसाइट को भी रिस्टोर करने का, क्योंकि काफ़ी सारी कंपनीज ये ऑप्शन देती है कि अगर आपके वेबसाइट में कोई वायरस है तो वो उसे स्कैन करके रिमूव भी कर देगी। अगर आपकी बाई चांस वेबसाइट हैक हो जाती है तो उसको भी रिकवर करने में आपको वो हेल्प करेगी। तो बैकअप और सिक्योरिटी का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो जो फिफ्थ पॉइंट है वो है सर्वर लोकेशंस या डेटा सेंटर लोकेशन। तो वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी वेबसाइट की स्पीड के हिसाब से, क्योंकि अगर आप मान लो आपकी एक कंपनी है या फिर आपकी ई कॉमर्स स्टोर है, आप चाहते हो कि वो खाली इंडिया में आप अपने प्रोडक्ट को सेल करते हो या फिर अपना आपका हिंदी वेबसाइट है हिंदी लैंग्वेज पे, तो मोस्टली सिंपल से बात है नाइन्टी परसेंट आपका ऑडियंस इंडिया या फिर पाकिस्तान के आजू बाजू के ही होंगे। तो उस उस केस में आपका जो सर्वर लोकेशन होना चाहिए वो ट्राई करो कि इंडिया में ही हो, क्योंकि मोस्टली इंडिया के यूज़र होंगे। तो अगर आपका सर्वर लोकेशन इंडिया में है तो आपके पिंग जो होगा वो कम होगा और आपकी स्पीड एक तरीके से वेबसाइट की फास्ट लोडिंग स्पीड होगी और लोग उसे जल्दी विजिट कर पाएंगे। फिर भी आपके रैंकिंग में इफेक्ट करता है गूगल पे या फिर दूसरे सर्च इंजन्स में। और अगर आपने कोई ऐसी कंपनी चूज़ करी जिसका सर्वर लोकेशन इंडिया में है ही नहीं, वो यूएसए में होगा या फिर कनाडा में होगा, तो वो आपका स्पीड जो है वो कम कर सकता है आपकी वेबसाइट की लोडिंग स्पीड को और आपके रैंकिंग में उससे भी इफेक्ट पड़ सकता है। तो ट्राई करो आप कोई कंट्री स्पेसिफिक वेबसाइट बना रहे हो तो उसी कंट्री के रिलेटेड या फिर उसके बाजू बाजू में सर्वर लोकेशन हो आपका, तो वो भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो जैसे अभी हमने बात करी सर्वर लोकेशन की, तो उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है सिक्स पॉइंट, वो होता है हमारा server speed and up time. तो काफ़ी कंपनीज अपने अप टाइम बताती है, जैसे 99.99% अप टाइम, काफ़ी अपने काफ़ी सारी कंपनीज अपने 100% भी बताती है, लेकिन वो ज़रूरी नहीं 100% हो, तो आपको वो भी टेस्ट करना चाहिए। आपके सर्वर की जो स्पीड है, कंपनीज वो पिंग टेस्ट का ऑप्शन भी देती है कि हमारे सर्वर का जो भी स्पीड है आप टेस्ट कर सकते हो कि करेंटली कौन सी है, और आजू बाजू में आपको सबकी स्पीड बताएंगी और कंट्री वाइज लोकेशन, मतलब जहाँ जहाँ पे उनका डेटा सेंटर है उसका लोकेशन भी बताएगी, बाजू में उसकी पिंग टेस्ट का स्पीड भी बत-, स्पीड भी बताएगी, जिसका कारण आप जिससे आपको हेल्प होगी कि कौन सा फास्ट लोड हो रहा है, तो आप वो सर्वर लोकेशन चूज़ कर सकते हो अपने कंट्री के अकॉर्डिंग। तो आपका जो सर्वर का स्पीड है वो भी फास्ट होना चाहिए और, और साथ में उसका अप टाइम भी, मतलब कभी आपकी साइट डाउन नहीं जानी चाहिए। अगर बाई चांस आपकी साइट डाउन जा रही है तो सिंपल सी बात है, आपके ट्रैफिक में लॉस होगा, आपका रेवेन्यू भी कम हो सकता है और आपके रैंकिंग में भी इफेक्ट पड़ सकता है, क्योंकि कोई भी विजिटर उस पर क्लिक करेगा, वेबसाइट लोड नहीं होगी, डाउन दिखाएगा, वो वापस से बैक हो जाएगा तो बाउंस रेट बढ़ेगा और रैंकिंग आपकी कम हो सकती है, कम हो सकती है। तो सर्वर स्पीड और अप टाइम भी आपका अच्छा होना चाहिए, ये भी आपको अपने web hosting company select करने से पहले ध्यान में रखना चाहिए। और जो एट्थ पॉइंट है वो आता है हमारे एग्जिस्टिंग कस्टमर रिव्यू। तो सिंपल सी बात है, ये तो आपको हंड्रेड परसेंट चेक करना ही चाहिए कि जो भी कंपनी के आपको प्लान, प्राइसिंग, सर्वर स्पीड सब पसंद आ गया, और लास्ट में आपको उसका देखना है कस्टमर रिव्यूज़ कैसा है, या फिर आप स्टार्टिंग में भी ये चीज़ देख सकते हो कि उस कंपनी के बारे में उसके कस्टमर जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है, जो पहले से उसे यूज़ कर रहे हैं, उसका रिव्यू कैसा है। सिंपल सी बात है, अगर उन्हें पसंद आ रहा है तो कंपनी अच्छी है, नहीं आ रहा है तो सिंपल सी बात है आप उस कंपनी को स्किप कर दो, क्योंकि जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है उन्हें ही उस कंपनी के web hosting service use करने में दिक्कतें आ रही है, तो सिंपल सी बात है आपको भी आएंगी, तो उस कंपनी को आपको स्किप कर देना चाहिए। कोई दूसरी कंपनी चूज़ करो जिसकी अच्छी रेटिंग हो, अच्छे रिव्यूज़ हो। रिव्यूज़ के लिए आप ट्रस्ट पायलट पे जा सकते हो, होस्ट एडवाइस पे जा सकते हो, या फिर सिंपल से सबसे अच्छी बात है यूट्यूब पे ही चल जाओ। यूट्यूब पे आपको सारी कंपनीज के बारे में ऑलमोस्ट रिव्यूज़ मिल ही जाते हैं, तो जो कस्टमर है जो उसे यूज़ कर रहे हैं वही अपना रिव्यू शेयर करते हैं और आपको वो काफ़ी फ़ायदा रहेगा आपके होस्टिंग कंपनी डिसाइड करने में। तो मैं अब अपने टॉप फाइव पिक्स के बारे में बात करता हूँ कि कौन सी मुझे पसंद है पाँच बेस्ट कंपनीज़, या फिर मैं जैसे यूज़ करता हूँ और रिकमेंड करूँगा। तो सबसे पहले बात आती है HostArmada की, जिसको मैं अभी करेंटली यूज़ कर रहा हूँ हमारे Blogging Raptor पे भी और रैप्टर किट पे भी। और HostArmada की कस्टमर सपोर्ट सर्विस सब कुछ अच्छी है, आप उसके रिव्यूज़ भी चेक कर सकते हो और मैं खुद ही उसे यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मैं उसे रिकमेंड कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये काफ़ी एक अच्छा आपका ऑप्शन हो सकता है HostArmada। दूसरा आप ट्राई कर सकते हो ड्रीम होस्ट। ड्रीम होस्ट भी काफ़ी अच्छा है, बस इसका एक ही डिसएडवांटेज है कि इसके जो सर्वर लोकेशन है वो सिर्फ यूएसए के है। तो अगर आपका टारगेट टारगेट ऑडियंस ग्लोबली है तो आप ड्रीम होस्ट चूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छी इनकी सर्विस है और, और रिव्यूज़ भी इसके काफ़ी अच्छे हैं, तो इसको भी आप चेक कर सकते हो। थर्ड जो मैं रिकमेंड करूँगा वो है फास्ट कमेंट। फास्ट कमेंट की आपको प्राइसिंग कम मिलेगी पर इसके फीचर्स थोड़े कम है, तो आप ध्यान से देखना, अगर आपके उस फीचर में काम चल जाता है तो आप फास्ट कमेंट को भी चूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छी सर्विस है इनकी भी। फिर जो फोर्थ है उसको मैं रिकमेंड करूँगा आपको माइल्स वेब। माइल्स वेब भी काफ़ी अच्छी कंपनीज है, इनके भी प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, इनके सर्विस अच्छी है, इसको भी मैंने यूज़ किया हुआ है और जितने मैं बता रहा हूँ सब मैंने यूज़ किए हुए हैं, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो माइल्स वेब भी आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और फिर मैं फिफ्थ में रिकमेंड करूँगा Hostinger। Hostinger को फिफ्थ मैंने इसलिए रखा है क्योंकि इनका जो कस्टमर सपोर्ट है वो थोड़ा स्लो है, मतलब आप इनको कॉन्टैक्ट करोगे तो बीस पच्चीस मिनट के बाद आपको इनका रिप्लाई आता है आता है लेकिन थोड़ा लेट आता है, तो आपके हो सकता है इंस्टेंट आपको अगर अगर आपको इंस्टेंट सपोर्ट चाहिए तो वो आपको नहीं मिल पाएगा, बाकी कई बार मिल भी जाता है। तो होस्टिंगर भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। तो ये फाइव टॉप फाइव रिकमेंडेशन थे मेरी तरफ से, बाकी आपके ऊपर है। और मैंने ऑलरेडी एक thirty one plus web hosting companies के बारे में फुल डिटेल में एक रिव्यू डाला हुआ है मेरे ब्लॉग पे ही अभी रिसेंटली, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप वहाँ से जाके thirty one web hosting companies check कर सकते हो जो अभी पूरे ग्लोब में है, मतलब जो भी बेस्ट कंपनीज है उसके बारे में मैंने बताया। तो आप वहाँ पे जाके उनके सबके बारे में मैंने अलग अलग से छोटा छोटा रिव्यू भी लिखा हुआ है, तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। प्राइसिंग प्लान्स, रिव्यू, उसके सर्वर लोकेशन सब मैंने उसमें शेयर किया हुआ है और उस आर्टिकल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसे आप चेकआउट करना मत भूलना। तो यही था इस वीडियो में, उम्मीद करता हूँ वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और, और क्या फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।